आप में से किस किस को ऐसा लगता है कि जैसे ही आप कंप्यूटर सब्जेक्ट को उठाते हो, APS एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आज आपने सब्जेक्ट उठा लिया कंप्यूटर और आपको ऐसा लग रहा है कि कंप्यूटर का सिलेबस ना तो मुझसे कभी कवर होगा और ना मुझे समझ आएगा कि क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। तो इस वीडियो में आपकी सभी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन होगा, कोई भी लेंदी डिस्कशंस नहीं होंगी, टू the point discussions होंगी, टू the point हम सिलेबस को डिस्कस करेंगे, ब्रेक डाउन करेंगे, कुछ ऐसे पॉइंट्स में हम सिलेबस को कवर करेंगे। आपके आपको इस वीडियो के बाद में ये आपको एक ओवरऑल वीडियो है, एक स्ट्रैटेजी वीडियो है जिसमें हम अपना अप्रोच डिस्कस करेंगे कि कैसे हमें टैकल करना है। देखो, इस बार एग्जाम का पैटर्न चेंज हो गया है एंड पहले आपका कंप्यूटर हंड्रेड मार्क्स का आता था बट अब फिफ्टी मार्क्स का आता है। अब जब एग्जाम फिफ्टी मार्क्स का आ रहा है तो देखो कुछ ना कुछ चेंजेस ज़रूर आपको मिलेंगे, एक लेटेस्ट पैटर्न, एक पैटर्न चेंज आएगा और लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आप पुराने घिसे पिटे मेथड्स को या फिर पुराने टॉपिक्स को पढ़ के you can't crack it really, so you need कि आपको उतना कंटेंट uh, मिले, उतना टू the point content मिले जिसको आपको पढ़ना हो, आपको पी वाई क्यू सॉल्व करने हो and you are done for the subject. So इसीलिए आज आपके सामने यहाँ पर फाइव मेन टॉपिक्स हैं जिनको हमने ब्रेक डाउन कर दिया है। बस इन टॉपिक्स को हमें कैसे कवर करना है आज हम ये समझेंगे। एंड इस वीडियो के बाद में आपके पास फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स की कुछ फाइव टू सिक्स वीडियोस आएंगी जिसमें हम इन डिटेल जितना रेलेवेंट है एग्जाम में जितना आएगा, जितना आपको to the point crisp points आपको चाहिए याद रखने के लिए, उनको हम स्टडी करेंगे। बट पढ़ना कैसे, सबसे पहला टॉपिक जो आपको पढ़ना है वो W W W world wide web पढ़ना है। एंड साथ में पॉपुलर वेबसाइट्स जो हैं जैसे कि रेलवे की वेबसाइट हो गई, एयर रिजर्वेशन की वेबसाइट हो गई, या फिर सर्च इंजन्स आपको पता है गूगल, या फिर आपको इंफॉर्मेशन वेबसाइट्स जैसे कि बहुत फेमस विकीपीडिया, इनके बारे में जनरल नॉलेज चाहिए। देखो, अब जब आप इंटरनेट पर जाओगे, लेट से आप कोई बुक उठाते हो या फिर इंटरनेट पे जाते हो, इस टॉपिक को सर्च करते हो, लेट से आप सारी इन्फॉर्मेशन निकालना चाहते हो विकीपीडिया पर, तो इतना डाइवर्स कंटेंट, इतना डाइवर्स इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा कि आपको कभी समझ ही नहीं आएगा और तब आप कहोगे कि ये सिलेबस बहुत ज़्यादा लेंदी है because you don't know what to actually study. And the solution, the magical solution to this is कि आप सिर्फ उतना पढ़ो जितना आपको पंद्रह मिनट की वीडियोस जो कि मैं इस चैनल पर लेकर आऊँगी फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल प्रीमियम कंटेंट लेकर आऊँगी, जितना क्रिस्प पॉइंट आपको चाहिए, जितनी इन्फॉर्मेशन रेलेवेंट है, जो आपके A P S twenty twenty three exam में इन्फॉर्मेशन रेलेवेंट है उस इन्फॉर्मेशन को पढ़ो। और इंटरनेट पर या बुक्स में जितनी भी फालतू इन्फॉर्मेशन जो कि आपके लिए रेलेवेंट नहीं है, नॉलेज के लिए बहुत अच्छा है बट एग्जाम क्रैक करना है आपको, वो माइंडसेट रखना है, तो उसके लिए जितना चाहिए उतना पढ़ो। And that is the only solution to cover it. Otherwise आपको हमेशा लगेगा कि मैं फुल सिलेबस की कवरेज कैसे करूं, मैं लेंदी डिस्कशंस में फंस जाता हूं, मेरा तो कभी प्रिपरेशन हो नहीं पाएगा। तो इसका सोल्यूशन है टू the point preparation. ये पांच टॉपिक्स हैं। देखो, पांच टॉपिक्स कहने में कम है बट इसके विद इन भी आपको जितनी इन्फॉर्मेशन है वो अच्छे से करनी है एंड अपने शॉर्ट नोट्स को प्रिपेयर करना है ताकि लास्ट ईयर जब आप शॉर्ट नोट्स को बनाओगे आज आपने पंद्रह मिनट की वीडियो, बीस मिनट की वीडियो से जितना सीखा, उसके बाद आपने क्वेश्चंस को सॉल्व किया, उसमें से जो चीज़ें आपको लगती हैं कि इन्हें मुझे रिवाइज करने की दोबारा ज़रूरत पड़ेगी या मैं इन्हें फर्स्ट टाइम में ग्रैब नहीं कर पाया, ग्रास्प नहीं कर पाया, ये वो चीज़ें हैं जो मुझे फिर से रिपीट करनी होंगी, उन चीज़ों के शॉर्ट पॉइंट्स आप लिखोगे। और जब नेक्स्ट डे आप इसी शॉर्ट नोट की नोटबुक को अपडेट करने जाओगे तो पहले पिछला वाला आप जो पोर्शन है उसको रिवाइज कर लोगे। इससे आपकी ग्रिप बन जाएगी, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन हो जाओगे। एंड जो सेकेंड टॉपिक है आपके लिए, that is Microsoft office का पैकेज। अब इसमें Microsoft Office is a very very important topic. इसके विद इन आपके पास आ जाता है Microsoft Word, Excel and PowerPoint. इन तीनों की डिटेल्ड इंफॉर्मेशन जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी मैंने आपको बताया ना कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो टॉपिक है that is very important. यहाँ पर मैं आपके लिए इसी एग्जाम के पी वाई क्यूज दिखा देती हूँ। आप ये क्वेश्चन पढ़ना। The question is what is the extension of Microsoft Word document. अब ये अगर आपको पता है तो पता है, अदरवाइज आप इसमें तुक्का नहीं मार सकते। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आंसर आपका सिंपल सा डॉक। लेकिन आपको यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का पूछे, मान लो आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का पूछ लेते हैं, आपको माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक का पूछ लेते हैं, तो ये आपका क्वेश्चन हो गया कि एक क्वेश्चन से मल्टीपल क्वेश्चंस को, मल्टीपल टॉपिक्स की प्रिपरेशन आप कैसे कर सकते हो, तो वो आप पी वाई क्यूज से कर सकते हो। और पी वाई क्यूज से भी तब कर सकते हो जब आप पी वाई क्यूज का प्रॉपर एनालिसिस करो एंड हमारे साथ पढ़ो एंड बिलीव it, आप आराम से इस एग्जाम को कर लोगे। कोई भी आपको ऐसा पॉइंट नहीं लगेगा कि ये बहुत ज़्यादा लेंदी है। क्वेश्चंस काफ़ी सिंपल आते हैं अगर आप सिंपल ब्रेन को यूज़ करो। अब यहीं इलेवेंथ देख लो, आउटलुक एक्सप्रेस। अगेन ये क्वेश्चन uh, जो मैंने फर्स्ट टॉपिक आपको बताया उसमें से है। अगेन जो टॉपिक्स मैंने आपको बताए उन टॉपिक्स, फाइव टॉपिक्स के ब्रेकडाउन कर लो, सारे के सारे क्वेश्चन, चाहे पचास क्वेश्चन हो इस पेपर में, उन्हीं टॉपिक्स में से निकल जाएंगे। इसके बाद देखो fourteenth question, control plus N in M S Word is used to. अब ये है शॉर्टकट की। अब शॉर्टकट कीज बहुत सारी होती हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वर्ड में, एक्सेल में, पावर पॉइंट में। अब इन्हें कैसे याद करना है, कौन सी कीज को याद करना है, सबको नहीं याद करना है, जो सबसे ज़्यादा प्रोबेबल है एग्जाम में आने के लिए, जो जिनका आना बनता है एग्जाम में, हमें उनको प्रिपेयर करना है। तो एक तरह से मैंने आपको पी वाई क्यूज का आइडिया भी दे दिया कि कैसे क्वेश्चंस एक्चुअली एग्जाम में आते हैं, राइट। टॉपिक देखो।